केंद्र की एनडीए सरकार को लेकर के कई तरह की बातें कही जाती हैं। उनके द्वारा लाए गए बिल पर अक्सर चर्चा कम और विवाद ज़्यादा होता है। एक और ऐसी बिल आ गई है जिस बिल को लेकर के कहा यह जा रहा है कि विवाद तो निश्चित रूप से होगा। आपको बता दें कि न्याय प्रणाली में एक बड़े बदलाव को लेकर के बिल आया है और उस बिल को लेकर के अब जो स्थिति सामने आई है वो साफ बता रही है कि कहीं ना कहीं जो अमित शाह ने नया विधेयक पेश किया है उस पर बहस होगी या फिर विवाद होगा। अपराध कहीं भी हो, देश के किसी हिस्से में हो, प्राथमिकी के साथ अब इस कानून के पास होने के बाद आप अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। इससे पहले आपको पता है कि जब आप किसी भी अपराध का एफआईआर दर्ज कराने जाते थे तो आपको परेशानी होती थी, कोई अपराध होता था तो उसमें अलग-अलग तरह की बातें सामने आती थी। थाना में केस दर्ज नहीं किया जाता था कि ये उनके क्षेत्र का नहीं है, बल्कि आप दूसरे क्षेत्र में चले जाएं। इन सारी बातों को लेकर के अब जबकि एक नया कानून, एक नया विधेयक पास करने की, नया विधेयक सदन के पटल पर रखा गया है, उसके बाद से बहुत कुछ बदलता हुआ नजर आ रहा है। इससे पहले आपको पता है कि जब आप किसी भी तरह से अपनी शिकायत दर्ज कराने जाते थे या किसी तरह का अपराध होता था तो उसके लिए जो था, स्थानीय थाने हैं वो एक दूसरे पर थोपते थे। यहाँ तक कि कभी ज़रूरत पड़ती थी तो नक्शा के हिसाब से ही माना जाता था कि ये अपराध जो है वो किस थाने में हुआ है। यानी कि इस सारी प्रक्रिया को, इस जो नया बिल है अब उस झंझट को समाप्त कर दिया जाएगा। इस झंझट को ख़त्म करने के लिए त्वरित न्याय मिले और धाराओं को कम किया जाए, इसको लेकर के लोकसभा में गृह मंत्री अमित शाह ने भारतीय न्याय संहिता विधेयक 2023 और भारतीय साक्ष्य विधेयक 2023 के साथ साथ भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता विधेयक सदन के पटल पर चर्चा के लिए पेश किया है। उन्होंने कहा कि 1860 से 2023 तक देश की आपराधिक न्याय प्रणाली अंग्रेजों के बनाए हुए कानूनों के अनुसार काम करती रही। अगर तीन कानून बदल जाएंगे तो देश में आपराधिक न्याय प्रणाली में बड़ा बदलाव होगा। मामला संसद की अस्थायी समिति के पास है। समिति सहमत हो गई तो भारत में आईपीसी की जगह भारतीय न्याय संहिता 2023 यानी सीआरपीसी की जगह भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता और दो और इसके अलावा एविडेंस एक्ट की जगह भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023 प्रभाव में आ जाएंगे। नई सीआरपीसी में तीन सौ छप्पन धाराएं हैं, जबकि इससे पहले आपको बता दें कि कुल 511 धाराएं हुआ करती थी। राजद्रोह कानून पूरी तरह से खत्म कर दिया गया है। अब देखना है कि सरकारी तंत्र इसका कैसे सदुपयोग करते हैं या इस पर कितनी सख्ती दिखाते हैं। आपको बता दें कि एक लंबे समय से चली आ रही न्याय प्रक्रिया को लेकर के सवाल भी खड़े होते थे और परेशानियां भी होती थी, लेकिन इन सब से अलग जब ये नई न्याय प्रक्रिया तीन खंडों में पेश की गई है सदन में, तो निश्चित रूप से इसके मायने निकाले जाएंगे और इस पर बहस भी होगा। देखना होगा कि विपक्ष इस पर किस तरह की प्रतिक्रिया देता है, क्या यह आसानी से पास हो जाता है या इस पर भी बड़ा विवाद सामने आता है। जुड़े रहिए Bharat Live के साथ, खबरों का सिलसिला लगातार जारी।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।